सरकार को करोडो रूपे का चूना लग रहा है और लगा कौन रहा है मैं चाहूंगी कि आप जो वीडियो भी चलेगी 8 मिनिट लंबी वीडियो है उसे ध्यान से देखे और ध्यान से सुने ताकि आपको मालूम चले कि कौन वो लोग है जो टाक्स की चोरी कर रहे हैं जिसकी व कि इस रोड पर चलने के बाद उन्हें ना ही सामबा में सरोड में जो टोल प्लाजा है वो क्रॉस करना पड़ता है और इस रोड को क्रॉस करके वो सीधा उधम पर पहुंचते हैं इसलिए बंड टोल प्लाजा भी उन्हें क्रॉस करना नहीं पड़ता आप देख सकते हैं कि रोड के साइड पर ट्रकों की लाइन लगी हुई है पूरे डबल लेन रोड को सिंगल लेन कर रखा है इन ट्रक्स ने जैसा कि मैंने कहा कि हालां कि ये ट्रक्स जो है वो डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें कौन से रोड पर जाना है कौन से रोड पर नहीं जाना है लेकिन इनक नुकसान होता है डो चीजों का एक 용 Duo का चीजों का सकते हैं थो सडड़ में गड्डे नहीं थे आप आज टेक सकते हैं कि अपको इसमें गड्डे ही गड्डे मिल के नहीं होते हैं $2 दूसरी बात इन ट्रक्स की रिपेर और मिंटेनेंस भी उसके बाद नहीं होती। साथी साथ ये रोड जो सामबा मांसर रोड है इस रोड को वैसे बहुत ही सीनिक रोड माना जाता है। सीनिक रोड इसलिए क्योंकि जो लोग पिकनिक्स पे या किसी भी टूरिस्ट एडवेंचर के लिए मांसर की ओर निकलते हैं तो इस रोड पर उन्हें बहुत ही खुबसूरत पहाड़ियां देखने को मिलती हैं बहुत ही खुबसूरत नजारे देखने को मिलते हैं लेकिन सड़क के उपर पार्ग रहते हैं जिससे ये डबल लेन रोड सिंगल लेन बन जाती है अब देख सकते हैं कि गाड़ी चलाने वाले लोग कोई कोई चीज नहीं देख सकते हैं उन्हें यही परिशानी रहते हैं कि वो इस रस्ते से निकल जाएं पूरा रस्ता भी ब्लॉक ह और साथ ही साथ जो खूब सुरत नजारह आपको अकसर इस रोड पर देखने को मिलते थे वो भी आपको देखने को नहीं मिलते हैं तो केवल ट्रक्स की ये कतारे सरकार ने काफी कोशिशें की कि लोगों से टैक्स पे करने की आदत लोगों को ढली जाए जैसा कि आपने दे टोल प्लाजा क्रोस कर सकें, काफी कोशिच से सरकार ने की ताकी ये जतने भी चट्रक्स हैं, चुकिंग ऑपरेशन एक तो बहतर हो जाएं, उसके साथ-साथ लोगों को टैक्स भरने में दिक्कत ना है, टोल प्लाजा क्रोस करने में दिक्कत ना है, लेकिन आखिर क्या अगर उन्हें cross करना पड़ता है तो वो cross करें अगर उन्हें किसी patient को लेकर जाना है तो उन्हें दो दो बार भी tour plaza cross करना पड़ सकता है लेकिन ये trucks जिनके लिए ही बहतर road बनाए गए थे ताकि trucking operations जल्दी हो business में लोगों को फाइदा हो जब time कम लगेगा इन trucks को पहुंचने में साथ ही साथ जब इनका patrol कम लगेगा तो obviously business बहतर तरीके से चलेगा लेकिन इन trucks ने prefer कि ये लंबे route पर पड़ जाए ताकि इन्हें सरकार को पैसा देना ना पड़े आप देख सकते हैं कि trucks की कतारे खतम ही नहीं हो रही है आप जहां तक नज़र डालेंगे वहां तक आपको ये trucks ही trucks इस route पर देखने को मिलेंगे बढ़े बढ़े झा भो झाल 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 पूरा अधिकार है कि इन्हें किस रूट पर जाना है अगर ये वो रूट नहीं पकड़ रहे जहां पर इन्हें टोल देना है क्योंकि ये उस स्मूथ सड़क का इस्तमाल भी नहीं कर रहे इसलिए जरूरी नहीं है कि इन्हें टोल देना ही हो ये चूज कर सकते हैं कि इन्हें किस रूट पर जाना है पर आप खुद ही समझे कि सरकार ने सरकार की कोशिश जब बेटर रोड देने की थी ये टोल लगाने की थी वो इसलिए थी ताकि जब रोड बहतर होंगे तो ट्रॉकिंग ऑपरेशन स्मूदली चलेंगे तो उसे लोड अपना रहे हैं जहां पर इन्हें अपने मंजल तक पहुंचे में वक्त भी जादा लगेगा और उसी के साथ साथ इन्हें जो जो एक्च्वल कोशिश सी सरकार की वो भी पूरी नहीं हो पाएगी तो इन्हें देना ही नहीं पड़ेगा उसके इलावा जिस रोड पर पहुंचे उस रोड को क्रॉस करके यह बहुत देर से अपनी मंजल तक पहुंचेंगे तो आखिर आप काफी सारा लोग हैं वो यह कमेंट करेंगे कि आखिर ट्रक ड्राइवर हैं यह तो बहुत गरीब हैं अगर यह नहीं टोल दे रहे तो क्या प्रॉब्लम है तो मैं आप करोडपती लोगों में से एक यह जो यह ट्रक्किंग ऑपरिशन्स कटक करवाते है तो वो लोग जो औरी करोडपती हैं वह रूट चेंज करवा सकते हैं वो अपने hinaर पैसे के टॉल्ल में बचा सकते हैं कोई समान भी खरीता उसके उसमें भी टाक्स देता है उसे रोड टाक्स देने के साथ साथ टोल टाक्स भी देना ही है लेकिन वो लोग जो कमोशल गाड़ियां उपरेट कर रहे हैं वो लोग जो ट्रक्स चलवा रहे हैं वो करोड़ पती लोग उन्हें ये टोल नहीं देना है तो आखिर इसमें नुकसान, फाइदा चाहे बिजनसे इसको हो लेकिन नुकसान आम आदमी का ही होता है